Wordsworth का lyric preface and lyrical ballad, ये प्रश्न आया हुआ है 2018 में दिसंबर में ओपन में। Elucidate the concept of poetry and poetic diction of Wordsworth in preface and lyric ballad, यानी कंसेप्ट बताइए पोएट्री एंड पोएटिक डिक्शन का, तो आज इसको समझेंगे अपन। तो Wordsworth डेफिनेशन ऑफ पोएट्री क्या है, <clears throat> तो हम इसका क्लियर करें। Wordsworth प्रोफाउंड यानी प्रस्तुत करता है, present his views in poetry, poetry पर अपना विचार प्रस्तुत करता है, व्यूज कर, प्रस्तुत करता है। इस नेचर, पहला कौन सा नेचर पर, फंक्शन पर, इसके कार्य के पर, एंड क्वालिफिकेशन क्या है, इसकी योग्यता क्या है। Of a true poet in his preface, preface in प्रस्तावना में अच्छे कवि की क्या क्वालिफिकेशन है, कार्य क्या है और स्वभाव क्या है, ये पोएट्री के माध्यम से Wordsworth प्रकट करता है। सो फार एज, जहाँ तक संबंधित है, the nature of poetry is concern, जहाँ तक कोई कविता का जो नेचर है, स्वभाव है, वो संबंधित है। Wordsworth is opinion, opinion के अनुसार है, Wordsworth के अनुसार that poetry is spontaneous overflow of powerful feelings. Spontaneous सहज, सरल, एकदम सरल, ओवरफ्लो में बहना और पावरफुल फीलिंग यानी जो भावनाएं हैं वो उनको मजबूत रूप से जो भावनाएं हैं उनका सहज रूप से बहना कविता है। Poetry has its origin in the internal feelings of the poet. जो पोइट की जो फीलिंग है, आंतरिक भावना। कविता का मुख्य स्रोत क्या है, ओरिजिन क्या है, कविता का मुख्य स्रोत कवि की जो आंतरिक भावना है। It's is matter of passion, ये मैटर है मनोदशा, जो पैशन है, मूड, स्वभाव, टेम्परामेंट यानी मनोदशा जो भी हो आप, तो उस पर ये संबंधित है। Poetry cannot be a product produced by the strictly adhering to the rules laid down by the classics. Classics, classics यानी जो प्राचीन शास्त्र है, जो जिनके द्वारा जो लिखी गई है, प्राचीन शास्त्र के द्वारा जो नियम बनाए गए हैं स्ट्रिक्टली, पोएट्री उन poetry can not be produce, यानी कोई कविता पैदा नहीं की जा सकती या उत्पन्न नहीं किया जा सकता, निर्माण नहीं किया जा सकता उन नियमों के चिपके रह पर, उन नियमों को पालन करके जो क्लासेस ने दिए थे। It must float out naturally, naturally मतलब ये बहता है, इसको निश्चित रूप से बहना चाहिए स्वाभाविक रूप से, स्मूथली यानी एकदम शांत तरीके से, धीरे धीरे, from the soul of the poet, जो कवि की आत्मा से। But it must be noted that good poetry according to Wordsworth is never immediate expression of such powerful emotions. जो अपनी मजबूत भावनाएं जो उसको तुरंत एक्सप्रेशन कविता कभी नहीं हो सकती, अच्छी कविता कभी नहीं हो सकती according to Wordsworth. A good poet must ponder over them. एक अच्छा कवि विचार करता है लॉन्ग एंड डीपली, लंबे समय तक गहराई से उस कविता का। In the words of Wordsworth, poetry has its origin in emotions regulated in tranquility. Poetry अपने आप में उत्पत्ति कैसे होती है? इमोशंस, जो भावनाएँ रिकलेक्टेड इन ट्रैंक्विलिटी, जो शांत भावनाओं में रिकलेक्ट यानी याद की जाती है, जो भावनाएँ शांत एकदम वो कवि भावनाएँ याद की जाती है, वही कविता की उत्पत्ति होती है। ठीक है, आपको समझ में आ गया। फिर अपन आगे बढ़ते हैं। इसके चार स्टेप हैं, पढ़ते हैं। Poetic are four stages which play a very crucial in converting an experience into pleasing composition. इसके फोर स्टेज है जो क्रूशियल रोल निभाते हैं एक कन्वर्टिंग इन एक्सपीरियंस, अनुभव को ए प्लीजिंग कंपोजिशन में रचना में, जो एक अनुभव है उसको कन्वर्ट करता है किसमें, एक कंपोजिशन में। तो किस प्रकार प्रोसेस होती है पोएटिक कंपोजिशन की? पहला स्टेप है ऑब्जर्वेशन, परीक्षण, ऑब्जर्व करना। First come observation, perception and अनुभूति ऑफ सम ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यानी वस्तु, करेक्टर, चरित्र, इंसिडेंट घटना, which sets up powerful emotions in the mind of the poet. जो कवि के मस्तिष्क में तो पावरफुल इम्प्रेशन अपना प्रभाव छोड़ती है, कोई भी हो, चाहे वस्तु हो, करेक्टर हो, इंसिडेंट हो, उसकी अनुभूति सबसे पहले ज़रूरी है। तो फर्स्ट है ऑब्जर्वेशन। अब आगे चलते सेकंड में। सेकंड है अपने, दूसरा है रिकलेक्शन, यानी दोबारा उसको याद करना। नेक्स्ट कम्स द कंटेम्पलेशन और रिकलेक्शन ऑफ that emotion tranquillity. दूसरी बार उसका हम विचार विमर्श, कंटेम्पलेशन विचार, पॉन्डर, रिकलेक्शन करना, उसको याद करना ऑफ द इमोशन ट्रैंक्विलिटी, शांत, शांत ट्रैंक्विलिटी नहीं, शांति में उस, उस भावना को याद करना। It must be noted that at this, sorry, it must be noted that at this stage memory comes into play and brings out what had been lying in the unconscious for days, months, years. इस चीज़ को नोट करना चाहिए निश्चित रूप से कि स्टेज मेमोरी कम्स, ये स्टेज मेमोरी आती है एक प्ले में और ब्रिंग्स आउट यानी प्रकट करती है who had been lying in the unconscious for day, जो पड़ी रहती है कहाँ पर, अनकॉन्शियस जो अचेतन में पड़ती थी कई दिनों तक, मंथों से, महीनों से, सालों से वो पड़ी रहती है, फिर उसको बाहर लाया जाता है, ब्रिंग्स आउट बाहर लाया जाता है मेमोरी के द्वारा। जब भी हम पोएम पोएम की रचना करते हैं तो हमारे अनकॉन्शियस अचेतन मन में वो पड़ी रहती है, तो उसको रिकलेक्ट के माध्यम से अपन लाया जा सकता है। सिमिलर काइंड ऑफ इंसिडेंट्स, इसी प्रकार बहुत सारे इंसिडेंट्स है ट्रिगर द पोएट, कवि को मजबूत ट्रिगर करते हैं इस चीज़ के लिए उकसाते हैं, मतलब मजबूत करते हैं। To visit the past experience, कवि को ये सोचने के लिए विजिट यानी वापस भ्रमण करना उस पास्ट एक्सपीरियंस को, store in the unexplored region of his mind, जो उस माइंड में अचेतन मन में जो एक्स अनएक्सप्लोर है, जिसको अभी तक खोजा नहीं किया गया, उसको वापस स्टोर किया जाता है जो पास्ट एक्सपीरियंस के द्वारा। ये कवि का रचने का तरीका है। रिकलेक्शन, अचेतन मन से चेतन मन में लाना। फिर इसकी थ्री है, थर्ड स्टेप है फिल्टरिंग। फिल्टरिंग छानना। छानना आपको समझ गया, छानने से मतलब किसी को आप मेमोरी में तो आ गई वो चीज़ें, पर इसको फिल्टर करना है। Third stage of filtering wherein the poet is purged of non essential element. Purge यानी परिष्कृत करना, छानना, दूर करना, नॉन एसेंशियल अनावश्यक तत्व, and thus makes his experience communicable to all them, और उसको उस अनुभव को सभी के लिए कम्युनिकेबल यानी संचारित बनाना सभी व्यक्तियों के लिए। तो अपन समझ सकते हैं आपके इमोशंस आए पर अच्छे इमोशंस को लेना, अच्छे इमोशंस, बुरे इमोशंस को हटा देना या अनावश्यक तत्वों को हटा देना, उसको फिल्टरिंग। पहला ऑब्जर्वेशन, दूसरा रिकलेक्शन, फिर फिल्टरिंग। अब चौथा है कंपोजिशन, अब कवि का कविता का निर्माण करना। The fourth stage when the central composition begins, जब चौथी स्टेज का वास्तव में उसका निर्माण किया जाता है। The poet seeks to convey emotions through print and turns into communicator. तो ये कवि कोसता है अवगत कराने के लिए अपनी भावनाओं को प्रिंट, प्रिंट के माध्यम से टर्न्स इनटू कम्युनिकेटर, उसको कम्युनिकेटर में बदलता है या प्रिंट में बदल देता है, अपनी भावनाओं को प्रिंट के माध्यम से या लिखित के रूप के माध्यम से बदल देता है। इन the verse बदल देता है मतलब कन्वे अवगत कराना। In the words of Wordsworth he becomes a man speaking to man. Wordsworth के शब्दों में वह व्यक्ति man is speaking to man, एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति को कहने के लिए बन जाता है। What is important to him is not just expressing joy but sharing it with readers. क्या महत्वपूर्ण है उस व्यक्ति के लिए अपनी भावनाओं को, not just expressing Joy, न कि अपनी भावनाओं को खुशी को व्यक्त करना ही नहीं, बल्कि रीडर्स को, रीडर्स को भी इसको प्रकट करना होता है। तो what is important to him क्या है, अपनी भावनाओं को व्यक्त करना है, अपनी खुशी को व्यक्त करना नहीं होता, बल्कि पाठकों को भी इसको व्यक्त करने के लिए इम्पोर्टेंट है। The solitary reaper, solitary reaper का क्या है इसमें, Wordsworth demonstrate this The poetic process. Solitary Reaper एक कविता, उसके माध्यम से भी जिस प्रकार उसने पोएटिक प्रोसेस को बताया है। एक लड़की जो अच्छा एक मधुर गाना गाती है पेस्ट्रोलैंड मतलब कासलैंड पे, तो उसी के बारे में, तो किस प्रकार वो गाती है, कवि को वो अच्छा लगता है, सुनता है उस चीज़ को। तो चार प्रोसेस में होके उन्होंने घर पे आके उस कविता का निर्माण किया है, सुना है, फिर घर पर आके उस चीज़ को रिलेक्ट रिकलेक्ट किया है, फिर उस पोएम की रचना की है और रीडर्स को बताया गया है। अब पढ़ते हैं डिक्शन ऑफ पोएट्री। डिक्शन यानी शैली, बोलचाल। एक पोएट्री की बोलचाल क्या होनी चाहिए, शैली क्या होनी चाहिए। The term diction refers to the kind of words, phrases, sentence structures and sometime figurative language. The term diction refer करता है किस प्रकार के शब्दों के प्रकार, फ्रेजेस के प्रकार, सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, और कभी कभार फिगरेटिव अलंकारिक लैंग्वेज भी होनी चाहिए। That constitute any work literature, जो लिटरेचर को बनाती है, कॉन्स्टिट्यूट करती है, निर्माण करती है। तो शब्दों का प्रकार, फ्रेजेस, स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, उसको डिक्शन के लिए इसको डिक्शन बोलते हैं। In the theory of poetry the issue of diction tends to become primary. जो पोएट्री की थ्योरी में है ये डिक्शन का इश्यू सबसे प्राइमरी इश्यू होता है, बनता है। Because the because the feeling of the poet are mostly readily conceived और फ्लो इनटू वर्ड्स। जो फीलिंग्स है कविता की, कवि की, वो वह मोस्ट रीडली पढ़ी जाती है, कंसीड प्राप्त की जाती है, और फ्लो इनटू वर्ड्स यानी शब्दों के ऊपर बहना, और फ्लो ओवरफ्लो करना। Unlike into plot character, character plot की तरह नहीं होता इसमें। तो सामान्यतः पोएट्री जो डिक्शन का प्रयोग किया जाता है वो प्लॉट और करेक्टर में किया जा सकता है, लेकिन पोएम कविता में मुश्किल है इसका प्रयोग। लेखक ये कहना चाहता है the issue of diction tends to become primary. जो डिक्शन का जो मुद्दा है, टेंड्स यानी खिंचाव प्राइमरी है, क्यों है? क्योंकि जो फीलिंग्स ही है कविता की, जो फीलिंग्स है वह शब्दों के भी ऊपर बहती है, प्राप्त की कंसीडर मानी जाती है, प्राप्त होती है। प्लॉट करेक्टर की तरह नहीं, प्लॉट करेक्टर में हम डिक्शन का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसमें नहीं। The poet in all ages have use a distinctive language. कवि ने, सभी कवियों ने, सभी उस एज के सभी कवियों ने विशेष लैंग्वेज का उपयोग किया है। A poetic diction which is not correct in ordinary discourse. जो पोएटिक डिक्शन है विच जो मानी जाती है एकदम बिल्कुल सही नहीं मानी जाती, वो ऑर्डिनरी डिस्कोर्स जो बोलचाल की, संवाद की जो सामान्य भाषा है उसमें सही नहीं मानी जाती।
इसका विशेष ही यूज़ करते हैं पोइटिक डिक्शन का, जो कवि है उस एज के। विशेष भाषा में प्रयोग करते हैं, बोलचाल भाषा में ये गलत मानी जाती है। The neo classic poet diction was mainly derived from the classic poets. जो न्यू क्लासिक पोइट है वो भी कहाँ से डेरिव नहीं, वो शब्द लेते हैं क्लासिक पोइट से भी सब लेते हैं। क्लासिक जो प्राचीन शास्त्रीय कवि है such as Virgil, Spenser, Milton, इन्होंने भी डिक्शन का यूज़ किया है। Was based on the principle of decorum, उनका मुख्य सिद्धांत है डेकोरम सजाना किसी कविता को। तो ये भी न्यू क्लासिक ने भी इनको ही यूज़ किया है क्लासिक की तरह। मोर ओवर, इससे अधिक prominent feature of the eighteen century poet diction were archaism, preference for sounding. जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है एटीन सेंचुरी पोएटिक डिक्शन की वह है वेयर आर्किज्म, पुरातनवादी है। पुरातनवादी पुरातन विद्या का प्रयोग करते हैं। प्रेफरेंस प्राथमिकता देते हैं रिसाउंडिंग वर्ड्स, उन्हीं शब्दों को बार बार उठाना लेना, डेरिवेट फॉर जो लेटिन से उठाए गए हैं उन्हीं शब्दों को रिसाउंड में बार बार यूज करना। And personification of inanimate object, निर्जीव वस्तुओं का पर्सोनिफिकेशन करना। And to avoid what were regarded as low, उन चीज़ों को नज़रअंदाज करना जो निम्न माने जाते हैं, चाहे टेक्निकल हो, कॉमन प्लेस हो। Terms by means of substitute phrases, उसकी जगह क्या सब्स्टिट्यूट किया जाता है, फ्रेज जो डिग्निटी हो, उनमें डिग्निटी हो, डेकोरम हो, उनको वर्ड को यूज किया जाता है। तो एटीन सेंचुरी में किसको प्राथमिकता दी जाती है, जो आर्किज्म हो, लेटिन वर्ड से लिए गए हो, इनएनिमेटेड पर्सनिफिकेशन किया गया हो, और जो निम्न कैटेगरी को उनको हटा दिया जाता है, और इसकी जगह जो फ्रेजेस आत्मसम्मान डेकोरम को करते थे वो यूज में लिए जाते हैं। In William Wordsworth famed attack on the neo classic doctrine और स्पेशल लैंग्वेज फॉर पोएट्री, जो Wordsworth की जो ने जो Wordsworth ने अटैक किया है on the neo classic doctrine सिद्धांतों पर, जो स्पेशल लैंग्वेज में पोएट्री में यूज की जाती है उन पर अटैक किया है। In his preface to eighteen hundred lyric ballad में भी उन्होंने बताया है, ही क्लेम उन्होंने बताया there is no difference between language of poetry and language of prose, कि कोई अंतर नहीं होता जो गद्य है, सॉरी पद है और वो गद्य पद की भाषा में कोई अंतर नहीं होता। State that the poetic diction of eighteen century write was artificial unnatural. वो बताते हैं कि जो एटीन सेंचुरी की डिक्शन की भाषा है वो आर्टिफिशियल बनावटी है, अननेचुरल है। आगे चलते हैं अपन।
फिर बताते हैं Wordsworth prime concern is not only with the single word or grammatical order of conscious. Wordsworth का मुख्य उद्देश्य कंसर्न क्या है? ये नहीं, ये केवल ये कंसर्न नहीं है कि सिंगल वर्ड यूज़ करना, not only with the single word, ये ग्रामेटिकल ऑर्डर, भाषा में ग्रामेटिकल ऑर्डर रखना, जिसको संवाद में या बोलचाल की भाषा में ग्रामेटिकल ऑर्डर रखना या सिंगल वर्ड रखना, but with figurative departure. Figurative departure यानी अलंकारिक भाषा को भी दूर कर देना। फ्रॉम लिटरेचर डिस्कोर्स, जो साहित्यिक संवाद है, साहित्यिक वार्ता है, उसमें भी अलंकारिक भाषा को भी, जो ग्रामर भाषा को भी और ऐसे शब्दों को भी दूर कर देना है, दूर कर देना है। Wordsworth चीफ, तो आप कह सकते हो Wordsworth का मुख्य उद्देश्य ये नहीं केवल नहीं सिंगल वर्ड ग्रामेटिकल वर्ड को दूर करना, बल्कि ये भी फिगरेटिव डिपार्चर को भी दूर कर देना है। Wordsworth chief aim is to show that such derivation are reasonable in poetry only when they match with imagery. Wordsworth का मुख्य उद्देश्य क्या है? इस तरह का विचलन हो कि रीजनेबल हो पोएट्री में, when they match with imagery and idea. विचलन तभी हो जो वो विचलन कभी तभी तार्किक माना जाता है जब उनके शब्द इमेजरी और आइडिया से मेल खाए। जो शब्द है वो इमेजरी और आइडिया से मेल खाए। Which the poet wishes to universalise, जिससे कवि यूनिवर्सलाइज नहीं, उस चीज़ को यूनिवर्सल करने की इच्छा, यूनिवर्सल करने की इच्छा हो, ऐसे आइडिया इमेज में उससे मेल खाए और वो यूनिवर्सलाइज हो, तो उन चीज़ों पर जोड़ देता है। फिर अपन चलते हैं they have in speech और डेली लाइफ, और वो भाषा आम लोगों की भाषा होनी चाहिए और आम लोगों की जीवन की भाषा होनी चाहिए। ऐसे ही व्यक्ति की इच्छा है वो यूनिवर्सल होना चाहिए, इमेजरी आइडिया उसमें, तो वो रीजनेबल मानी जाती है। It is obvious that Wordsworth is contradicted Pope theory. ये स्पष्ट है कि Wordsworth ने पोप की थ्योरी को कॉन्ट्राडिक्ट उल्लंघन किया है। वो पोप कहते हैं true wit is nature to entourage dressed, मतलब जो बुद्धिमत्ता, सच्ची बुद्धिमत्ता कहाँ निवास करती है, जो एंट्रॉयड ड्रेस यानी एकदम सही सज्जित लाभ हो उसमें, सुबेहतर सही तरीके से सजा हुआ उसमें लाभ हो उसमें, तो उसमें मानी जाती है। एंड ट्रू एक्सप्रेशन और सच्चा एक्सप्रेशन कहाँ है समापित होता है पोप के अनुसार, giving thoughts their just and appropriate dress ornament, और अपने विचारों को सही तरीके से अप्रोप्रिएट करके एकदम सजा सजा के प्रस्तुत करना, वही ट्रू एक्सप्रेशन माना जाता है, ये पोप के अनुसार है। To Wordsworth all such wit is fake, Wordsworth के अनुसार ये सी बुद्धिमत्ता फेक है। फोर्स्ड एडजस्टमेंट, ये एक तरह का एडजस्टमेंट है, ज़बरदस्ती शब्दों का शब्दों का जो एडजस्टमेंट है वो ज़बरदस्ती है। And phrases and rhetorical ornaments to the stop genuine poetry. एक तरह से जो शब्दों का वर्ड फ्रेजेज जो बड़ा चढ़ाकर ऑर्नामेंट रिटोरिकल बड़ा चढ़ाकर जो शब्दों का यूज़ करने आते हैं सजाने के लिए, एक तरह से रोक देते हैं जेन्युइन पोएट्री को, रोक देते हैं। ज़बरदस्ती शब्दों को बाँध के हम पोएट्री की रचना करते हैं तो रोक देते हैं सच्ची पोएट्री को। Wordsworth reject the idea of language artificial and meters and figures of speech as embellishment the language. Wordsworth reject करते हैं लैंग्वेज को, आर्टिफिशियल को, मीटर को भी और फिगर स्पीच को भी, जो सजावट के लिए काम में ली जाती है भाषा को। Is justifies it's only when they are naturally suggested by passion unlike supposed ornament. और वे जस्टिफाई करते हैं, इसका तभी यूज किया जा सकता है जब वो सजेस्ट करते हैं कि उसका पैशन ऑर्नामेंट की तरह नहीं हो। इन ए नटशेल, संक्षिप्त रूप से हम कह सकते हैं, no natural expression of the feeling can not be communicated with the help of the version of the upper class speech. जो स्वाभाविक जो भावना की स्वाभाविक अभिव्यक्ति है वो प्रकट नहीं, कम्युनिकेट नहीं की जा सकती version of the upper class, जो अपर क्लास की जो स्पीच का वर्जन है उसके माध्यम से प्रकट नहीं की जा सकती। But with the actual speech of humble rustic life, जो विनम्र ग्रामीण जीवन के माध्यम से उसकी अभिव्यक्ति की जा सकती है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया 2018 में आया था, concept of poetry and poetic diction का।